हाई गाईज वेलकेम टू कुरेंट अफेर्स फंड हाँ दोस्तों आपको एक इंपोर्टेंट न्यूज यहां पर बताना चाहूंगा अभी आपने यह देखा था कि 4 सप्टेंबर को जो है एक सर्कुलर जारी किया गया था गवर्मेंट आफ इंडिया की ओर से डैट इसके ऊपर गवर्मेंट ऑफ इंडिया का एक क्लेरिफिकेशन आया है अब उस क्लेरिफिकेशन ने उन्होंने क्या कहा है यह आपका मिनिस्ट्र आफ फैरंस का ऑफिशल ट्यूटर है इन्होंने लिखा है देर इस नो रिस्रिक्शन और बैन आन फिलिंग अप पोस्ट इन पर इनका बता दे रहा हूं जिसमें इन्होंने लिखा था दा डिपार्ट्मेंट ऑफ एक्स्पेंडीचर सर्कुलर डेटेट फोर सप्टेंबर टॉन टी डेल्स विद इंटर्नल प्रोसीजर फॉर क्रेशन आप पोस्ट एंड डस नॉट इट एनिवे अफेक्ट और कर्ट इसका मतलब यह है कि जो यह पूरा नोटिफिकेशन आया हुआ है आप पहले इसमें एक बार पॉइंट को देख लें इसमें जो यह वाला पॉइंट था सी वाला पहले एक पॉइंट में लिखा है देर विल बी अबैन ओं क्रेशन आफ नुव पोस्ट एक्सपे एक्सेप् यह सारी चीज़ यहां पर लिखिए हैं सी में लिखा है इफ एनी पोस्ट है बीन क्रेटिट आफ्टर वन सेबन टॉन्टी अंडर डेलिगेटिट पावर्स और अथॉर्टी बिदाउट एप्रूबल ऑफ डिपार्टमेंट आफ एक्सपेंडिचर एंड हैं नॉट एडव बिल्कुल चंगा सी किसी चीज में कोई समस्या नहीं है आप यहां पर यह देखें कि पहले तो वेकंसिस आई नहीं रही है ना इसी वज़े से तो लोग जो है इस तरीके का प्रोटेस्ट कर रहे हैं रेलवे की नौकरी में जब आपने देखा था कि 90,000 पोस्ट आ गई है इस तरीके से तो उनी सारी चीजों के उपर लोग अपना बिरोध पर दर्सन दिखा रहे हैं ठीक हैं तो यह खा गया है कि आने वाले टाइम पर जो भी रिक्रेट्मेंट होगे उनके उपर इनका कोई भी जो है इफेक्ट नहीं पढ़ने वाला as usual होगे तो यहां पर जो न जो regular vacancies आती हैं उनसे कोई भी लेना देना नहीं होगा यह इनके internal department में जो creation of new post के उपर बात कही गई है ताकि उस expenditure को थोड़ा cross cut करके manage किया जा सके ठीक है यह पूरा official एक circular था जो 4 September को जो है जारी किया गया था economic further economic measures को ध्यार में रखते हुए expenditure management यह इनका एक subject था जिसमे point number two में बताया था कि creation of post में आपको क्या करना है ठीक है तो यह दो तीन चीजे हैं जो यहां पर इनों ने बताई थी अब इनका finally clarification आ गया है अब यहां पर एक बड़ा सवाल और भी होगा मैं यह चाहूंगा कि आप सभी इसी tutor account में मैं इसको ट्यूट कर दे रहा हूं अपन पर सीधा यही कहें कि ministry of finance please give direction to the banks to declare the not reported vacancies और जो इनोंने pending process है इनका that means कि अभी तक इनोंने जिन clerical को ही नहीं वरा है उनके उपर दोस्तों इनको अपना संग्यान लेने की बहुत ज़्यादा जरूरत है और अगर आप सभी मिलकर इस tutor के नीचे ही अपनी बात रखेंगे त मिनिस्ट्र फाइनस के कानों में थोड़ा सा तो असर पड़ेगा और वो इन चीजों को समझेगा कि यहां पर जो बात कहीं जा रही है वो काईदे में लोग उससे परिशान है और कहीं ना कहीं पर वो भी एक सीरियस मुद्दा है मैं इस tweet को कर दे रहा हूं और नीचे अप प्रेक्टिस मौक के तो अगर आप बैंक एक्जाम की त्यारी कर रहे हैं लाइक और भी ऑफिस असिस्टेंट या फिर ऑफिसर स्केल बन या एवी पेस प्यो तो इन एक्जाम के लिए एक फ्री मौक एबलेबल है मैं लिंक आपको नीचे प्रेक्टिस मौक कर दे दूँग रहा सकें अगली वीडियो में फिर मिलेंगे हैव अगुड देट वाल फ्यू वन्स अगें